मेरी आज लाइफ में जो experiences हैं ये उनकी वज़े से है मेरी suffering इस situation की वज़े से है क्या हम ऐसा सोचते हैं? तो हम अपने से पूछें कि ये जो suffering जो हम experience करते हैं वो situation की वज़े से करते हैं या उस situation के आधार पे जो resistance हम create कर रहे हैं उसकी वज़े से होती है जो situation है वो तो हमारी current reality है वो अभी जो है वो हमारे सामने हमारी आज की परिस्थिती है लेकिन वो situation ना कोई suffering create करती है ना कोई happiness create करती है हम जो response create करते हैं कि ये मेरे साथ क्यूं? ऐसा क्यूं हुआ? वो resistance वाली thought जो है वो कई ना कई वो suffering को create करती है यदि हम जो भी situation में है उसमें suffering experience नहीं करना चाते है तो उसका पहला step है कि हम उस resistance के thought को overcome करें जो करने के लिए हम अपने को एक संकल्प दें कि ये जो मेरी current reality है उसे मैं पूरी तरह से स्विकार करता हूँ मेरे सामने आज जो बात है उसे मैं पूरी तरह से accept करता हूँ जब हम अपने संकल्पों में ये shift लाते हैं तो वो resistance वाली energy भी फिर transform होकर acceptance में आ जाती है जिससे हम उस suffering को overcome कर सकते हैं उम शान्ती